Hello friends, good evening, welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, joa it 556 और 817 का जो केस लगा स्टे वाला, आज उसकी 4 October को कोर्ट में हेयरिंग थी। चार दिन बाद सुनवाई थी आज। तो आज कोर्ट में क्या हुआ है और क्या नेक्स्ट डेट मिली है उसके बारे में अपडेट वीडियो आपके लिए लेके आया हूँ। जो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट है कि जो चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, क्योंकि ऐसी लेटेस्ट जॉब्स के रिगार्डिंग और अदर इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। तो चलिए सबसे पहले हम चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। जैसे हम High court की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जाएंगे, केस केस स्टेटस सर्च करेंगे तो केस का स्टेटस देखेंगे तो अभी जो है पेंडिंग है और रिमार्क एक्चुअल डेट यानी कि एडी मतलब एक्चुअल डेट यानी एक्चुअल हेयरिंग में लगा है केस। और इसमें जो नेक्स्ट हेयरिंग है वो पाँच October की मिली है, पाँच दस की, यानी कि जो है कल दोबारा फिर से इसकी हेयरिंग होगी। और बाकी एडवोकेट्स बाकी तो आपको सब पता ही है, काफ़ी टाइम से आप देख सकते हो। अब देखिए इसमें देरी होने की वजह क्या है। देखिए देरी होने की सबसे इम्पोर्टेंट वजह है कनेक्टेड केस। ये आप कनेक्टेड केसेस का नंबर देखिए, ये 55 है। ये पिछली हेयरिंग में जब हुई थी उस टाइम पे 53 था और आज जो है दो केस और बढ़ गए हैं, तो टोटली जो है ये अब 55 केस हो रहे हैं। तो मेन जो रीज़न जो है वो जो है नंबर ऑफ़ केसेस जो कनेक्टेड केस हैं उनके इंक्रीज़ होने की वजह से देरी हो रही है। बाकी और कोई इसमें रीज़न नहीं है कि इसमें थोड़ी, क्योंकि इतनी लंबी हेयरिंग वैसे कभी चलती नहीं किसी केस में, रोज़ डे टू डे हेयरिंग हो। राम मंदिर के मामले में जो सुनवाई हुई थी सुप्रीम कोर्ट में, उसमें होते थे डे टू डे हेयरिंग, जो कंटिन्यू हेयरिंग चली थी। लेकिन ये इसमें इतनी लंबी हेयरिंग हो रही है तो इसका मेन रीज़न यही है कि इसके जो कनेक्टेड केसेस हैं वो लगातार जो है इंक्रीज़ हो रहे हैं। फिफ्टी थ्री थे पहले, थर्टी एट थे, फिर बढ़ के फोर्टी थ्री हुए, फिर बढ़ते बढ़ते फोर्टी एट हो गए, फिर फिफ्टी वन हो गए, फिफ्टी थ्री हो गए और अब जो है फिफ्टी फाइव हो गए हैं। तो देखिए जैसे जैसे कनेक्टेड केस बढ़ते हैं तो हर रिस्पोंडेंट जो होता है, हर पिटिशन होता है, उसके एडवोकेट को नोटिस होता है, उसका रिप्लाई फाइल होता है, उसकी कुछ फॉर्मेलिटीज़ होती हैं वो पूरी करनी पड़ती हैं। ऐसा नहीं है कि अगर कनेक्टेड कोई केस आ गया उसमें कनेक्ट हो गया तो उसको ऐसे ही वो कर लेंगे, नहीं, उसमें सबकी जो है दोनों पार्टीज़ की बात सुनी जाती है हर केस में कि हाँ ये नई पार्टी आई है, आपको कोई ऑब्जेक्शन तो नहीं है इसके रिगार्डिंग। फिर सरकारी वकील को भी नोटिस जाता है कि ये, ये जो है कनेक्टेड केस इसमें इंक्रीज़ हुआ तो उसका रिप्लाई भी आता है। तो देखिए ये कनेक्टेड केस जो है डे बाय डे इंक्रीज़ हो रहे हैं, इसलिए जो है हेयरिंग में देरी हो रही है। मतलब हेयरिंग रोज़ तो हो रही है, लेकिन हर हेयरिंग में क्या हो रहा है, कनेक्टेड केस इंक्रीज़ हो रहे हैं, हर हेयरिंग में क्या हो रहा है, कनेक्टेड केस इंक्रीज़ हो रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं। तो कोर्ट भी इसमें, जज भी क्या करे इसमें, जब केसेस ही बढ़ते जा रहे हैं तो एक्चुअली सबको सुनना पड़ता है। ऐसा नहीं कि किसी एक एक एडवोकेट को सुन लिया, किसी एक पिटिशनर को सुन लिया, सब सभी पिटिशनर को सुनना पड़ता है बारी बारी से, और सभी पिटिशनरों को उसका रिप्लाई देने का टाइम होता है।
और हर एडवोकेट अपने, देखिए कोर्ट में बहुत ज़्यादा केस लगे होते हैं, इसलिए ज़्यादा टाइम नहीं मिल पाता कि कैसे कितनी जल्दी मतलब जल्दी से जल्दी हेयरिंग हो, क्योंकि सत्तर से अस्सी केस डेली के लगे होते हैं। बाकी आप ऑर्डर या जजमेंट में देखें तो देखिए लेटेस्ट ऑर्डर जो थे वो थर्टी सितंबर को आए थे और कुछ बच्चे तो कह रहे थे कि कुछ कैंडिडेट थे, कह रहे थे कि मतलब उनको ऑर्डर समझ नहीं आए। एक्चुअली पहले मैं भी कंफ्यूज हो गया था क्या ये ऑर्डर है। एक्चुअली क्या हुआ था कि एक्चुअली छः सौ सिक्स सिक्स एट पेज की जो है पीडीएफ है, छः सौ अठासठ पेज की। तो एक्चुअली ये क्या हुआ था कि उन्होंने सारे के सारे जो है जो ऑर्डर थे वो सारी की सारी फाइल अपलोड कर दी जितने भी थे। तो बेसिकली जो ये जो पहला सिर्फ यही है इस केस से रिलेटेड, ठीक है। तो इसमें कुछ नहीं है, एडवोकेट्स अटेंडेंस लगी, प्रेजेंट आए थे, क्योंकि पार्ट्स में हेयरिंग हो रही है तो हर दिन ऐसा नहीं है कि अठतीस जो है मतलब फिफ्टी फाइव जो है कनेक्टेड केस उनके एडवोकेट सारे एक दिन ही प्रेजेंट हो जाएंगे, day by day day by day करके सबके हो रहे हैं। तो जो जो एडवोकेट्स जो आए थे एलपी नंबर या जिनका सी डब्ल्यू पी नंबर में जो जो एडवोकेट जिसकी तरफ से है उसकी वहाँ पे जो है अटेंडेंस लगी, उनका रिप्लाई हुआ। और मेन जो लाइन है नीचे देखिए, court time is over as prayed list on चार दस दो हज़ार इक्कीस। देखिए कोर्ट का टाइम ओवर हो गया था उस दिन, मत तो प्रे किया एडवोकेट ने कि मंडे को सुना जाए, तो अभी इसकी मंडे को यानी कि आज चार तारीख को हेयरिंग लगी थी। आ, बाकी और कोई नहीं, बाकी जो बाकी ये केस है देखिए सी डब्ल्यू पी सिक्स बासठ पचपन दो हज़ार इक्कीस, ये अलग अलग केसों के हैं। तो कुछ बच्चे पूछ रहे थे सर कि ये मतलब क्या है, ये इतने समझ नहीं आया, या जो ऑर्डर निकले हैं उनके रिगार्डिंग उनको समझ नहीं आ रहा है। तो ये एक्चुअली क्या है, ये किसी और जब जस्टिस त्रिलोक सिंह चौहान के जो भी कोर्ट में जो केस लगे थे उनके सारे वो अपलोड गलती से ये क्लरिकल मिस्टेक मिस्टेक हो गई है, उसकी वजह से ये अपलोड हो गए हैं। बाकी और कोई लेटेस्ट ऑर्डर या कोई अपडेट आएगा तो मैं आप तक ज़रूर इन्फॉर्मेटिव वीडियो दूंगा। बाकी मैंने High court में जो रिक्रूटमेंट लिखी थी उसके रिगार्डिंग भी कुछ कैंडिडेट जो थे वो कह रहे थे कि सर हमें गाइड कीजिए कि सिलेबस क्या होगा, उसका एग्ज़ाम पैटर्न कैसे होता है, पुराना क्वेश्चन पेपर दिखाइए और ऑनलाइन अप्लाई करने का गाइडेंस जो है ट्यूटोरियल वीडियो बनाइए। तो उसके ऊपर भी मैं जल्दी काम करूँगा, एक्चुअली टाइम नहीं मिल पाता ड्यूटी से, तो जल्दी मैं उसके रिगार्डिंग में एक वीडियो लेके आऊँ, एक दो वीडियो लेके आऊँगा। एक में सिलेबस और पैटर्न, फिर एक मैं जो पुराने क्वेश्चन पेपर जो High court के जो भी हैं एग्ज़ाम जो भी होते हैं उनके एक एक वीडियो वो लेके आऊँगा, और साथ में जो ट्यूटोरियल आपके लिए कि ऑनलाइन फॉर्म कैसे अप्लाई करना है उसके रिगार्डिंग भी लेके आऊँगा। बाकी आप लास्ट डेट तो आपको पता ही है, ठीक है। तो क्लर्क की और जजमेंट राइटर की जो है पोस्टें वो निकली हुई हैं। क्लर्क की जो है लास्ट डेट है बारह नवंबर है, और जो है एडवर्टाइजमेंट जो है जजमेंट राइटर उसकी पंद्रह नवंबर है। और सबसे बड़ा इशू कैंडिडेट्स को आ रहा है जहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड कर रहे हैं, जैसे जब कोई अपना एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट या कास्ट सर्टिफिकेट या उसके रिगार्डिंग, तो उसमें देखिए फाइल साइज जो फिफ्टी के बी तक दिया हुआ है, तो फिफ्टी के बी बहुत छोटा हो जा रहा है, तो उसमें जो क्लियर नहीं आ पाएगा। तो हो सकता है ये एंड में जो सर्वर एंड से कोई एरर हो इसको जल्दी फिक्स कर दिया जाए शायद। बाकी ऑफिशियल उस पर देखूँगा, क्योंकि यहीं पे जाके बच्चे मैक्सिमम कन्फ्यूज है, क्योंकि साइज़ वो फाइल का साइज़ अगर कितना कंप्रेस करेगा कोई बच्चा।
मतलब कोई अप्लाई कर रहा है कैंडिडेट तो कंप्रेस करता है, अगर फिफ्टी के बी तक अगर कोई मान लो किसी का कास्ट सर्टिफिकेट है तो फिफ्टी के बी अगर किसी फाइल का साइज़ कंप्रेस हो जाएगा तो उसमें तो कुछ क्लियर दिखेगा नहीं। तो ये कुछ मुझे अटपटा सा लगा कि फिफ्टी के बी तक ही क्यों दिया हुआ है, जबकि आप जो फोटो है आप जो तीस से लेके सौ के बी तक कर सकते हो। सौ के बी तक डॉक्यूमेंट होता है, फ़ोटो जो है बीस पच्चीस के बी में क्लियर आ जाती है। चलिए कोई नहीं, इसके बारे में आपके लिए मैं अपडेट लेके आऊँगा। बाकी जो चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर देना और ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलती रही। Thank for watching. जय हिंद, जय हिमाचल।